सक्सेस एक्सपीरियंस से आती है और एक्सपीरियंस जो है वो बैड एक्सपीरियंस से आता है। कहने का मतलब है जब तक आपको ठोकर ना मिले तब तक आप सक्सेस तक नहीं पहुंच सकते ज्यादातर लोग। कहने का मतलब है जब तक आप अपने लाइफ में बैड एक्सपीरियंस फील नहीं करेंगे, कहने का मतलब है सक्सेस के रास्ते में अगर जब तक आपको पता नहीं है कि कहां पर आप गिर सकते हैं, कहां पर आप गिर नहीं सकते हैं, इसका अंदाजा लगाने के लिए कम से कम आपको ठोकर लगना तो बहुत जरूरी है, ताकि इसके बाद कभी भी आपको ठोकर लगे तो आप गिरे ना, आप बहुत मजबूती के साथ संभल पाए और अपने रास्ते तक यानी सक्सेस तक जो है वो पहुंच पाए। और आप सभी को पता है कि जो मेन एक्सपीरियंस है ना, उससे बड़ा चीज लाइफ में कुछ नहीं होता। जो हमें एक्सपीरियंस अनुभव सिखा सकता है वो जिंदगी में कोई और चीज हमें नहीं सिखा सकता है। और अनुभव जो है वो बुरे अनुभव से ही आता है, ठीक है। बहुत बड़ी बात है, तो फेल से मत डरो। आप ये सोचो कि आप डेली क्या-क्या सीख रहे हैं ताकि आप जो भी गलती कर रहे हैं वो दोबारा लाइफ में गलती आपसे ना हो बिल्कुल भी। सो क्लास को स्टार्ट करूंगा, बोलूंगा success key98 चैनल पर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का प्रैक्टिस सेट जो है आप success key98 डॉट नेट पर जाकर दे सकते हैं, या फिर success key98 का एप्लीकेशन जो गूगल के प्ले स्टोर पर है वो डाउनलोड करने के बाद आप एप्लीकेशन के ऊपर भी दे सकते हैं, ठीक है। हर एक एग्जाम का 20-25 सेट मिल जाएगा ताकि आप एग्जाम से पहले अपने आप को जज कर पाओ कि कितना स्कोर कर रहे हैं, या फिर वो एसएससी का एग्जाम हो, बैंक का या फिर रेलवे का एग्जाम हो। और एक बात मैं बोल दूं, 349 वाला पैकेज अगर बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ आपको हर एक एग्जाम का मॉक टेस्ट दिया जाएगा, जितने भी एग्जाम एक साल में आएंगे, ठीक है। सो क्लास को स्टार्ट करूंगा और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 15 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो देखते हैं आज का पहला जो प्रश्न है वो हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला प्रश्न है वो यह है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 की शुरुआत से एक दिन पहले किस शहर को ODF plus plus का दर्जा मिला है? अब यहां पर ODF का फुल फॉर्म मतलब क्या है? तो ओपन डिफेक्शन फ्री, यानी आप बोल सकते हो स्वच्छ मुक्त, मुक्त बोल सकते हो, जो बाहर आ, स्वच्छ करने जाते हैं उससे पूरी तरह से मुक्ति मिल गई है। और इसका जो शुरुआत है उससे पहले किस शहर को यह टैग दिया गया है ओडीएफ प्लस प्लस का? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, और ये आप सभी को टैग दिया गया है आपका उड़ीसा का राजधानी जो कौन है, तो वो है आपका भुवनेश्वर को दिया गया है यह टैग, ठीक है। और उड़ीसा का राजधानी क्या है? भुवनेश्वर है, सभी को पता है। और उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? तो नवीन पटनायक। और उड़ीसा के राज्यपाल तो वो है आपके गणेशी लाल। याद रखिएगा आप सभी, ओडीएफ प्लस प्लस का जो टैग है वो भुवनेश्वर को दिया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस बैंक ने लेन देन शुल्क कम करने के अलावा सभी बचत खाता पर गैर रख रखाव शुल्क माफ कर दिया है? आप सभी को पता है आजकल के जितने भी बैंक है उसमें अगर आपके सेविंग अकाउंट में अगर आपका पैसा जीरो हो तो आपसे कम से कम मिनिमम बैलेंस रखने के लिए बोलता है, वरना आपसे चार्जेस जो है वो काटा जाएगा, ठीक है। लेकिन अब ये सब नहीं होगा, आपको कोई चार्जेस नहीं काटा जाएगा, पूरा फ्री कर दिया गया है। कौन से बैंक में? तो वो बैंक का नाम याद रखिएगा, इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि केंद्र सरकार ने 2019 में केवल कितने प्रतिशत किसान को जो है वो कवर किया है प्रधानमंत्री किसान योजना के तहत, आपको बताना है। क्वेश्चन मैं आपको पहले अच्छे से समझा दूं, 2019 का जो टारगेट था वो पूरा नहीं कर पाई है सरकार। आप सभी को पता है एक स्कीम निकला था किसानों के लिए, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। इसके अंदर क्या था, किसान को 6000 सालाना जो है वो मदद की जाएगी 2000 इंस्टॉलमेंट के पर, ठीक है। और पूरे साल भर में 6000 रुपए जो है वो दिया जाएगा किसान को। लेकिन 2019 में जो केंद्र सरकार है वो मात्र 50% किसान को ही जो है ये लाभ दे पाई है। तो ये अपने टारगेट को पूरा नहीं कर पाई है और मात्र 50% किसान को जो है यह फायदा मिल पाया है 2019 में, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड का 77 संस्करण किस देश में आयोजित किया गया है, ये आपको बताना है। और इसका आयोजन हुआ था आपका अमेरिका में, यानी यूएसए में, ऑप्शन नंबर आपका बी। यहां पर भी देख पा रहे होंगे, यही है आपका ट्रॉफी जो हर एक एक्टर एक्ट्रेस को दिया जाता है, इस गोल्डन ग्लोब 2020 के अवार्ड में दिया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे साथ, इसरो का अंतरिक्ष यात्री प्रशिक्षण केंद्र कहां पर स्थापित किया जाएगा, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में।
और इसरो का एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग हब जो है ये सेटअप किया जाएगा आपका चलकेरे में, ऑप्शन नंबर आपका जी, जो बेंगलुरु में पड़ता है। और बेंगलुरु का जो बेंगलुरु है वो किसका राजधानी है? तो वो कर्नाटका का राजधानी है। और कर्नाटका के सीएम का नाम सभी को पता है येदियुरप्पा, और वहां के राज्यपाल का नाम है वजुभाई वाला, ठीक है। और एक बात, इसरो का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो इसरो का हेडक्वार्टर आपका बेंगलुरु में है। और इसरो के डायरेक्टर कौन है? तो वो है आपके के सिवन, ठीक है ना। तो इसरो का एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग हब जो है वो सेटअप किया जाएगा आपका चलकेरे में, जो आपका बेंगलोर में पड़ता है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वैश्विक ब्रॉडबैंड बनाने के लिए स्टारलिंक उपग्रहों के तीसरे भाग को किसने लॉन्च किया है, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। और ये लॉन्च किया गया है आपका स्पेस एक्स के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। और स्पेस एक्स के अध्यक्ष कौन है? तो उनका नाम है आपका गैविन शॉटवेल, ठीक है। और उसके सीईओ कौन है? तो एलोन मस्क, याद रखिएगा। स्पेस एक्स के द्वारा जो है वो वैश्विक ब्रॉडबैंड बनाने के लिए स्टारलिंक उपग्रह के तीसरे भाग को लॉन्च किया गया है। अगले प्रश्न, अगला प्रश्न हमारे सामने, नासा के किस उपग्रह ने जो है वो गोल्डीलॉक्स जोन में पृथ्वी के आकार का विश्व पाया है? आपको बताना है, बहुत एक प्लेनेट पाया गया है जो आपका गोल्डीलॉक्स जोन में पाया गया है। नासा के किस उपग्रह ने यह पता लगाया है? और यह पता लगाया गया है आपका तेस ने, ऑप्शन नंबर आपका बी, ठीक है। यहां पर तंग हो गया है, ये होगा आपका तेस, ठीक है। इस उपग्रह ने जो है वो पता लगाया है। और न, और उस प्लैनेट का नाम क्या है जो पता लगाया गया, तो उस प्लैनेट का नाम याद रखिएगा, वो है आपका T O I seven hundred D, इसका नाम दिया गया है। और नासा के एडमिनिस्ट्रेटर का नाम क्या है? तो वो है आपका जिम ब्रिंडस्टाइन, ठीक है। और नासा का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो वो है आपका वॉशिंगटन डीसी, जो अमेरिका में पड़ता है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस 2020 को सैनिकों के लिए गतिशीलता के वर्ष में के रूप में देखा जाना है, यह अनाउंसमेंट किसने किया है? तो यह अनाउंसमेंट किया है आपका CISF ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपके बी। और CISF का डायरेक्टर जनरल कौन है? तो वो है आपके राजेश रंजन जी, ठीक है, याद रहेगा ना। चलो अगला प्रश्न हमारे सामने, केंद्रीय बजट 2020 और 21 कब पेश किया जाएगा? तो ये पेश किया जाएगा आपका 1 फरवरी को, ऑप्शन नंबर आपका बी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस देश ने लेजर आधारित हवाई रक्षा प्रणाली विकसित की है? Laser based aerial defence system develop करने वाला कंट्री है आपका इजराइल, ऑप्शन नंबर सी। और आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है, इजराइल का करेंसी यानी मुद्रा क्या है? इजराइल के प्रेसिडेंट यानी वहां के राष्ट्रपति कौन है और इजराइल का कैपिटल यानी वहां का राजधानी क्या है? यह तीन चीज आपको इजराइल के बारे में कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस भारतीय मूल के लेखक को हाल ही में यूके चिल्ड्रंस बुक्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है? आपको उनका नाम बताना है और उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका जसविंदर बिलन, ऑप्शन नंबर आपका बी। जो फोटो में आप सभी को दिखाई दे रही है इन्हीं का नाम है आपका जसविंदर बिलन। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, 2022 का कॉमनवेल्थ गेम यानी राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी कौन सा शहर करने जा रहा है? और ये 2022 का कॉमनवेल्थ गेम जो है वो होगा आपका ब्रिंघम में, जो आपका ब्रिटेन में पड़ता है यानी कि यूके में। ठीक है, तो ब्रिंघम में होगा आपका 2022 का कॉमनवेल्थ गेम्स यानी राष्ट्रमंडल खेल। ठीक है, और ब्रिंघम कहां पर पड़ता है? तो ये पड़ता है आपका ब्रिटेन यानी कि इंग्लैंड में। और इंग्लैंड के प्रधानमंत्री का नाम है आपका बोरिस जॉनसन। कैपिटल लंदन और करेंसी जो है वो वहां का है पाउंड स्टर्लिंग। ठीक है, तो ये थे आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 15 जनवरी का। इसका पूरा का पूरा PDF जाकर टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा, जो आपको वहां पर मिल जाएगा, या फिर success key98 dot in से भी जाकर आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा का भी ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।